है आप सब स्वागा थे आपका हमारे यूटूब चैनल न्यू इंडियन एरा पर तो आज हम लोग यहां पर देखने वाले हैं बाया लोजी का चैप्टर नमर नाइन का एक्सरसाइस और यह कंप्लीट एक्सरसाइस होने वाला है और आप लोग को अगर इसकी पीडिया फगरा चाहिए रहेगी तो आप टेल चाहो मेरी वाइस इस मोस्ट इंपोर्टेंट और को यह स्ट्रक्चर को देख लो बस आराम से आपको समझ जाएगा चैप्टर नमबर नाइन है जिसका नाम है कंट्रोल और कॉडिनेशन बहुत ही इंपोर्टेंट कोशन होता है सभी नीट और पेपर के लिए हर जगा है त तो हमारे सारे mcq के कुशन के एंसर से आप चाहो तो इन्हें ना अच्छे सी इसका स्क्रेंशाट भी ले सकते हो जिसकी पहला कुशन है दे नर्वस सिस्टम ऑफ मैमल्स यूजिस बोथ इलेक्रिकल एड केमिकल मीन सेंड सिग्नल वाया नियूरॉन्स विच पार्ट आफ लिएसली ऐसिटायल कॉलिब यह हमारा होता है ठीके इतना आपको समझ के रखना है दा सपोर्टिंग सेल डैट प्रोटीन होर्मोंस आर लोकेट इन ओडी सेल सर्फेस बजर रिचेप्टर सो ते रसांसर फिलारी कुशन रडियू से आप लोग के लिटिके आगे बढ़ते इस पैरा थाराइट ग्लाइट ऑफ मैना रिमूव थे स्पेसिफिक रिजल्ट विल बी और सेट ऑफ मेक्जर देवा एक माइक सो एडिमा एडिमा में स्वेलिंगे चल्वांगे बढ़ते होर्मों थायरोक्सी एड नालीन एड नॉन एड अडर फॉर्म्ड टायरोसीन और केमिकल कंपाउंड करना आवे ठीक है अंगे बढ़ते हैं अभी तो को यहां पर हमारा ऐसी बहुत सारे दिए अभी फैरो मॉल्स आर केमिकल में सेंजर प्रूस्ट ब्रूस्ट बाइड इनिमाल एड रिलीज आउटसाइड दी बाडी दो ओडर ऑफ दीस सब्स्टेंस आर इंडोग्राइन ग्लैंड तो इंडोग्राइन ग्लैंड में पीटिटरी ग्लैंड थायरवाइड अट्रीन और थाइम अस्टीन आती हैं आफ्टर ऑफिलेशन ग्राफियन फॉलिकल चेंज इन्टु कॉर्पस लूटियम अब यह हमने पढ़ा भी ता वैसी अगर इधर नह होता है ठीक हाइपर ग्लैसेमिय डैसीजर डायरेक्ट कॉंटेक्ट आफ दी ब्रेन इन हीमें तो पाया भीटर ओके इसका आपको समझ के रखना है गाईज आप लोग को मैं बात बता दूब के अनकेडमी ने आप लोग के लिए लिए लांच कर रखा है नीट के लिए जिन बंदों को यी पेपर देना है तो सभी लोग यहाँ पे अनकेडमी की बैचेस को जॉइन कर सकते हो और यहाँ पे टॉप एजुकेटर्स आपको पढ़ाने वाले हैं एक नहीं बनकी दो-दो बैचेस यहाँ पे लांच हुई है एक तो जैन 3 सी स्टार्ट हो चुकी है म इतना आपको समझना है तो जिन बंदों को नीट देना है और उनका सपना है कि वो MBBS डॉक्टर बने और वो बन भी सकते हैं एजली क्योंकि देखो यहाँ टीचर की कमी होती है अगर एक टीचर चाहे तो आपको कहीं से कहा पोचा सकता है तो आपको एक दम अभी कोटा वग इसे आप लोग को डाउनलोड कर लेना है डाउनलोड करने के बाद रजिस्टर वगरा करके और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगी तो या फिर आप डायरेक्ली सिधा भी जाओगे तो भी चलेगा एप्लिकेशन के अंदर सबसे पहले आपको राइट कॉर से लेस अमाउंट में पढ़ाई कर सकते हो गाईस अगर आप लोगों को ना मतब टैन परसेंट एक्स्टर डिसकाउंट चाहिए रहेगा तो आप यहाँ पे लिग देना न्यू इंडियन एरा कैपिटल लेटर विदाउट एनी स्पेस ठीक है अगर आप लिगते हो तो आप आपको यहाँ पे 10 परसेंट का एक्स्ट्रा डिसकाउंट मिल जाएगा ठीक है और इसी होगा आपका बहुत ज्यादा फाइदा ठीक है आपको बेसिकली प्लस के यह फाइदे मिलते हैं कि इंडिया की बेस्ट एजुकेटर रहेंगे इंट्रेक्टिव लाइफ क्लासेस जाएगा आइकॉनिक वाला अगर आप लेती हो यह सारी चीजेद यह लाप कहीं पर भी नहीं मिलती पर दस नहीं चीजेट तो कहीं पर याप कहीं भी फिजिगal क्लास में लगा लगा आपको निकरेगा ठीक है बट या प्रशनर को फिर आपको फाइदा जरूर होगा अभ इतने सब बीडियों में समझा रखा है लेकिन कितना पॉइंट एंसर लिखना है वह मैंने आपको आपको बता रखा है ठीक है तो यह बात आपको समझी रखना है पहली बात लोकेशन बता दो कहा रहता है कि यह जो होता है यह मिड़ ब्रेन के पास होता है बेसिकली और यह मोटर कॉडिनेशन में हेल्प करता है अगला कुश्य ने इंपॉर्टेंस ओफ कॉर्पूरा क्वाड्री जैमिना अब यह आपने सुनाओक मस्त नामे ना कॉर्पॉरा क्वाड्री जैमिना का बात है बतार यार बाया लाजिक के बंदेना अलगी लेवल पर रॉक करते ह यह इतना आपको लिखना की सुपीरियर कॉलिकुला जो होती है उसमें इनवाल रहता है विज्वल रिफ्लेक्स में अब इतनी सारी चीची तो आपको याद करनी पड़ेंगी मतलब यह चैप्टर में देखो यार हम ब्रें से ही ब्रें के बारे में पढ़ रहे हैं क्या ही म दिस्तिंक्ली ठीक है तो यह सारी सीजों में हेल्प करता है कोर्पोरा कोर्टरिज है मिना जो कि मेड़ ब्रेंट का पार्ट है अंगली बात वाट बाट कॉर्चे बिलम ऑफ दी ब्रें कंड्रोल तो से बिलम बिसकली एक लार्जस्ट पार्ट होता है पुरे ब्रें का और रहता है और तो और यह बिसिकली मतब ग्रे मैटर हो चाहे पाया मैटर यह कॉर्टेक्स ऑफ दी ब्रेन पे यह क्या रहे तो वहाँ पर यह प्रेजेंट होता है और तो और यह ना मतलब इंटर मिक्सिस फॉर्म करता है ट्री लाइट पैटन और वाइट जिसको हम कहते हैं इन सारे चीजों में लोकेशन इसकी सारी आपको समझके रखनी है ठीक है आगे बढ़ते हैं अभी यहाँ पर दिख लो नेम दी थ्री ओसिकल् फिरके तो उनका नाम ही है मेलियस इनकोस स्टेपिस यह कि नाम है आगई का लिखो चाहें मतले इतना यादर लो अगला नेम दी ह्वर्मोन विच इंटेवर्शन होर्मन प्रूटेस्ट रॉंब यह वर्मन लेलों कम पच्चीस जाएगा कम धाम पच्चीस है वां पच्ची जीन एक्स्प्रेशन इस्टरोइट ठीक है मतलब इस्टरोइट ही तो यहां जहां इस्टरोइट वाले वाले हर्मोन होती है इतना तुभे समझ के रखनी है ठीक है तो यह आगे बढ़ते हैं यहां पर देखो चैसे यहां वाट इस दी कॉज ऑफ अबनॉर्मल इलांगेशन of long bones of arms and legs and the lower jaw ठीक है तो growth hormone का excess formation और abnormal elongation कर दिता है आगर देखो कुछ बत कुछ लोग क्या होते है छोटे height के होते हैं ठीक तो उनके अंदर growth hormone अच्छे से नहीं होती है इस बात को आपको समझना है उनके अंदर स्कुरेट बाइपी लेंड मैल अटावन यह तो एकदम मताब टूद पॉइंट कुछ एंसरी इसको याद करना पड़ेगा विच इंडोग्राइन ग्लैंट प्रेंट प्रेंट रोल इंप्रूविंग इमिल्टी थाइमस ग्लैंट से इमिल्टी वड़ती है थाइमस इंप्रे अर्थवर्म में रहेगा क्या नहीं आगे बढ़ते हैं लेडर टाइप यह हमारा फ्लैट वम रहता है गैंग्लियों जो होता है वह अर्थवर्म में भी प्रेजेंट रहता है और नर्वनेट हाइड्रा में तो याद रखो अच्छे से ठीक है चलो अभी आंके बढ़ते है पेंक्रियास प्रेजंट रहता है इतना यांद को तो सब्रक्राइल इसके अंदर बहुत सरे सेलोड़ी याडस फ supports कर पूरे पुरे पुरे पेंक्रेस में से ठीक है फिर उसके बाद जो हमारा बीटरसे लो थे परसेंट करता है और बीसिकली इंसुलीन वहता है जो होते हो पूर करता है फॉरेशन अफलाइको गया गयन जो होते है चुन्टल करता है है इसे इंप्रीज करता है बचाता है उससे ऐसे डेल्टा से यह सब को रिलीज करने में बहुत करता है ठीक इतना तुम्हें समझ करता है जो हमारा पीपी सेल होता है यानिकी पैन्क्रियाटिक पॉली पैप्टाइट सेल्स यह इनिविट करते है रिलीज ऑफ पैन्क्रियाटिक जूस को इनिविट करते हैं या दखना चाहिए एक्जिबीट और इनिविट या दखको अच्छे चलो और अंगला कुशन चलते हैं अंगला कुशन है मैंसन दी फंक्शन ऑफ टेस्टोइस् से ही था हम लोग चैप्टर सब्जेक्ट स्टार्ट करने वाले थे तो मैंने इस से पूछा चलो भाई बताओ कि टेस्टोइस्ट्रों किसमें रहता है एक गल से पूचा था उसने वह यह सर रहता है फीवेल में रहता है लारे वाह कितना अच्छी बात है तुम तो मतलब कम होता है अब तो कम समझ जाओ ठीक है तो एमेल वेसिकली से एलीजिस करते है फीमेल नहीं लीकर यह दो यह एक एंड्रोजैन ही होता है तो एंड्रोजैन ही करता किया है यहां पर जीपनें ओफ व Commerce से मतब मोटी आवाज हो जाती है ऐसे ठीक है फेसियल पब्लिक है अप्यूबिक यार यार पब्लिक है ब्रादनिंग ऑफ शोल्डर से एंड मेल एग्रेसिव निस ठीक है तो थोड़ा से तुमको समझके रखना है बाकी कुछ चीज़े नहीं आगे बढ़ते हैं और तो और मत सब्सक्राइब करते हैं तो इसमें क्या होता है कि बिसिकली कॉस करता है एक सीव मिक्चुरेशन और पॉलियूरिया और पॉलिडिप्सिया इंग्रीजिंट थर्स्ट थर्स्ट वाले में तो यह सब कर देता है अगर आपके अदर एडिएच बहुत कम सिक्रीट होता है तो आगे बढ़ते हैं फिफ्ट शॉर्ट एंसर सब्सक्राइब क्या राकेश भाई कहां से आगे राकेश गौट हर्ट और हीज हैड वेन ही फैल डाउन फ्रॉम इस मोटर वाइक तो यहीं होगा ना मेरे को तो बाइक ही चलाने नहीं आती वीचिनर मेंब्रेंस मस्ट है प्रक निकलेगा चला कुछ नहीं तो वेन राकेश फेल डाउन फ्रॉम इस मोटर वाइक इनर मेंब्रेंस मेनिंजेस प्रेक्टे दिस ब्रीन फ्राम एंज्री इस बेसी जिए उसने पूछा नहीं पूछा नहीं था कि ब्रेन व्रेन आपका टकला ओता है कि आनना आपका सबसे फ फूटेगा ना तो में निचरसाइब को पूड़ेट कर लें। कि ब्रेन आपके थोड़ा भी धक्का लगा मताब आपकी जान चली जाएगी तो ब्रेन को सब पूरेट करने में लगे रहती हैं तो जितना भी शॉक होता है तो शॉक को और यहां पर गिर जाओगे आप लोग और आपके बोड़ी परब्लम हो जाएगी और आप मर भी सकते हो तुरंदी तो यहां पर टॉपी के में लगेटा इस पार्ट आफ ब्रेडिस्ट है और बिसिकले गर इसमें यह हार्ट बीट है अगर आप किसमे कोई भी प्रॉब्लम हुई तो आप कफिंग स्नीजिंग बहुत सरी कंट्रोल करता है नौन वाइटल अप्टिविटीज को लाइक स्वैलों वामिटिंग यॉर्निंग सब को ठेक है तो यहां अच्छा से अगर इसमें कोई एक्टिविटी हो तो सब के सब य जाएंगे और आप दुरूंत मर जाओ या रेस्पिरेशन नी बंदो हो या हार्ट बीट बंदो को तो आप खता मी हो जाओगे न इतना समझना कुछन नमर थ्री फिर आंगे डिस्टिंगेस बिविन दिस इंपथर्टिक एंड परसींपथर्टिक नर्वा सिस्टम्स on the basis of heart felt they have an heart beat and urinary bladder stick it nothing but the happy to start to be like a heart beat or you know the bladder to heart me I was sympathetic nervous system self excellent good time you really better miss him 30 nervous system jota inhibit karta a bladder contraction code that's you it's not at night while holding a tea cup of mr. kothari hands later okay kothari which disorders he may be suffering from and what is the reason for this concern is a droga mother of her owner a while holding a tea cup mr. kothari hands rattle so concern a problem in the grave disease there with the bo on the grave disease oh yeah it's not because I'm a snap now take a bit of a google car no after one of the basic system of talking disease me body cancer in a t-game car can become another became an enemy a body a google can look at it though it's not a mess about it thyroid hormone key but the increase that is available to me every body cause of the इंसानों में आगे बढ़ते हैं लिस्ट आप प्रापर्टीज आफ इनर्फ फाइवर तो यह आप दो एक सी एक्सी एक्साइट अबिलिटी कंडेक्टिविटी स्टिमिलस और समेशन इफेक्ट तो यह सब मैंने समझाया है लेक्टर्स में इसको थोड़ा सा पोच्छे हाउ द यिटेक्ट देशेशन अफ़ तेस्ट ओविएस बिटांग मैं हमारे गैस्टो मतब गैस्टो हो रसेप्टर सोते हैं तो इसको थोड़ा सा भ्यान लगो इनि रसेप्टरइं कि मदद से टंग हमारी किसी भी टेस्ट को पता कल लिती कडवा है तीथा है मेटा है या फिर गुळद्जामुन है कैसा है ठिक एक वा इस्टेंट दी साइट ऑफ प्रॉडक्शन और फॉंक्शन सफ इक रेटिन गास्त्रिन कॉले शचतोग क consistent कर फिक् memoir साइट अव्रेस्टेट fajnaut talk में कहने उटकर भी कहते हैं यह टुम्हार करता है पन्क्रियास टुरीज जाइब से डॉल सो इस टुम एट गॉल ब्लेटर टुरीज दी बायल प्रॉप्ट्स ठीक है वाइल मालो से लोगर गोटा है उसको रिलिज करने में हल्प करता है आगे बढ़ते हैं आप मालो यहाँ पर मालो एक माइक सो एडिम हो गया है और यह हुआ है क्योंकि हैं थारोट इसे ज्यादा पर यूद्स तो जाके न कहीं वन्दा ठीक हो सकता है तो यह थोड़ी सी बात आपको ध्यान रखनी है ओके कुश्चिन नबर नहुआ है वेर इस दी पीटेटरी ग्लाइंड लोकेटेड यह तो ब्रेन के पास होता है हाइपोथलमस के नीचे इनली इस दी हॉर्मोन सीक्रेटेड वा एंटीरियर पीटेटरी ग्लाइंड ओकेड देख़ो अब यहाँ पे सारा पीटेटरी ग्लाइंड के वारे में बताना आपको कुणकुण से हॉर्मोन रिलीज करता है तो pituitary gland basically hypothalamus की नीचे रहता है और यह बहुत सारे हर्मोन like somatotropin है, thyroidist dominating hormone, adrenocortico-tropic hormone, prolactin, luteotropin या फिर memotropin जो कहो कहो बड़ कहो ठीक है ऐसे ही बहुत सारे हर्मोन like यहां पर gonadotropin है, luteinizing hormone, ISCH hormone तो यह सब के सब हर्मोन हमारा pituitary gland ही release करता है ठीक है इतना तुम्हें स सारे हर्मोन की functionalities each and everything मैंने आपको समझा रखा है तो आप जाओ और अच्छे से उन वीडियो को देख लोगे, ठीक है, question number 10 है, explain how the adrenal medulla and sympathetic nervous system function as the closely integrated system, कैसे, तो अब देखो, जो हमारा यहां पे closely integrated system है, यहां पे medulla adrenal medulla है, तो इसके बारे में पहले बात यह inner reason में रहता है adrenal gland के फिर ऐसी autonomic nervous system के अंदर आता है, autonomic nervous system हमारे sympathetic और pre ganglionic neurons के अंदर work करता है basically, यह सब मैंने आपको पहले ही बता रखा वीडियो में, मतलब ऐसा कौन सी theory नहीं है, जो मैंने वीडियो में नहीं पढ़ाई है, पूरे 8 से 9 part is chapter के बने थे, ठीक है, और इतना मतलब मामूली बा चलती है सारी चीजे, तो यह सब मैंने आपको बताया था, एक बार जाओ यार वीडियो में एक बार देखो कि तो आपको खुदी समझेगा, ऐसी बात नहीं कि मैंने नहीं बताया है, अब दो को यहाँ पे दिको आ जाओ, secretion of alpha, beta and delta cells isolate of langer and explain their role, तो अभी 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 तो य जिसे endemic कहते हैं, और दूसरा है non-toxic goiter, जिसे sporadic कहते है, ठीक है, इतना तो मैं समझना है, और यह toxic nodular और multi-nodular goiter भी होते है, दो डाइक कि इसको भी समझे रखना, उस नमर 13 है, name the ovarian hormone and give their functions, ovarian hormones में basically sex hormones होते हैं, और जिसी हम लोग यह तो progestron कहते हैं, फिर estrogen कहते हैं, इनके functions अगर बात करूँ तो यह जो major estrogen होता है, यह estradiol, estrogen and estrogen से बनता है, और यह healthy development of female, मतब जो female है, उसका अच्छा का सा अच्छे से पूरी उसकी body में shape आई, और body में development हो, उसके लिए यहाँ पे जो हमारा estrogen होता है, यह help करता है, इतना तुमें समझ के रखना है, यह hormonal activities हो कई बाडि प्रापर तरिका से develop नहीं हो रही, तो कहीं न गहीं उसके body में estrogen की problem है, हाला कि hormone की problem का problem नहीं कर सकती हो, क्योंकि कि किसी की body में कितने hormone, natub release होती है, वो उसके body की उपर ही depend करता है, या फिर किसी के दिदा jeans के issue भी हो सकती है, तो jeans के issue तो ऐसे issue है कि कोई मतब कं ट्रोल नहीं कर सकता है और वो किसी के हाथ में नहीं है भागवान के अलावा ठीक है इतना तुम्हारी बॉड़ी वैसे accept करो अपने आपको और फिर बहुत आंगे बढ़ जाओगे ठीक है कोई दुनिया में भागवान और हीरो नहीं होता यहां पर आपको समझना है तो देख लो यार मतलब पी एनस में यहां पर प्रडूसर माइल शीज तो यहां पर श्वैंसे लेलो इसको कुछ बताने जैसा नहीं है यहां पर यहां पर यहां पर हमारा कुछिन नबर सैवन यह बहुत ही मज़िदार कुछन है ऐसी बात नहीं है ठीक है यहां पर लॉंग एंसर्स देना है तो एक्स्प्लेंटी प्रोसेस ऑफ कंडक्शन आफ नर्व इंपल्स अब टू डेवलपमेंट ऑफ एक्शन पोटें इसशलं मेणं आपको बताता किस तरीक है और किसमंप्टेंटी होते हैं कैसी कैसे बायो एलेक्ट्रिकल और येक्ट्र येट्क्र केमिकल डिस्टर्वेंस होता है पासे सबेंटी बता लगे नहीं बताया था तो इतने बड़ा सा एंसर था इसको सोडियम पंप करता है फिर मोल्टीज मतल्गेट चैनल्स होती है हाला कि यह कुशन साइगा नहीं बड़ा कुशन इतने बड़ा कुशन देता नहीं है बट फिर भी कर लो ठीक है चल वागे बढ़ते हैं अब देख से अच्छे से लेबल तरीकी से ड्रॉ करने है अब ड्रा रोग करके आभे बताऊं तो यहोड़ा से देख लो इस तरीक चार लेबल लिख्के आना है एठलिस्ट चार लेवल्स कोई डायग्रामंगर दो मासटा याद कर लो कुछ नहीं और यह रहा हमारा प्यारा सा न्यूरॉंस जो हमारे सिगनल को लेकर जाता है तो इसे भी आप याद कर लो आगे बड़ते कुश्चिन नमर थी की यहां पर आ जाओ तो एंसर दी कुश्चिन आफ्टर ऑब्जर्विंग डाइग्राम मिलो आपको समझेगा उनके सारे इस चीज़ को क्योंकि यह एंसर डाइकली यहां पर जो कुश्चिन पुछा उसके इंसर यहां पर बगल में लिखा हुआ है तो यह सम बताने जैसा तो हई नहीं ना इतना तो आप खुदी जानते हो अब ट्वेल्थ क्लास के बंदे को अगर हाथ उगली पगड़ को और कुछ और भी उसके बाद नहीं आया था तीन में यह हर जगए डाइग्राम पूछा है मत्तब कि जो रिफ्लेक्स एक्षेन वाले डाइग्राम है यह हर जगए पूछा है यह बात आपको समझ के रखनी है ठीक है तो यह कैसे सी एने से कंट्रोल होता है और इफेक्टर क इंग तो इस्कूल एंड एंड वे ही सो अमेजर बस एक्सिदेंट इस हर्ट बीट इंग्रीज एंड हैंड एंड फीट पीकम कूल्ट नेंदी पाट आफ इनर्वस सिस्टम दैट है रोल टू प्ले इंडिस रेक्शन अधर किसी एक्सिदें को देखा और तुम थंदे पड गया तो आपके बाड़ी में नर्वस सिस्टम ने कंट्रोल किया है आपको उस टाइम पर डूरिंग फाइट और सारी चीजे इस वक्त आपके बाड़ी में नौर एड्रेनालिन नाम के हर्मोन बहुत ज़दा रिलीज हुए हैं आगे बढ़ते हैं कुश्चन नबर सैवन द तो फैसिलिटेट इजी बर्थ ऑफ दी यंग वन ठीके रिलेक्सिन मालों में जब बर्थ हो रही होती है मौम के उधर से तो फिर वहां से क्या होता है रिलेक्सिन नाम का हर्मोन रिले जाता है जो कि ओवरी ही रिलीज करते हैं जिससे कि प्रॉपर तरिके फिर जो बोल होती है मतलव सारी चीजह होती है अब क्या यहां पर बताओ कॉले शिस्टो काइनिन जो होता है यह स्टु मेंलार्व टर्ट लैंट को से रिलीज होता है तो यह सभापर रेड कर लो एक बार समझेवार्या गार्शाट तो नहीं सकते हो आगे बढ़ता कुशन नमर्हें और जाहे तो यह पूरा एंसर लिख लिना हाला कि थोड़ा सेंसर बाड़ा है क्योंकि आप एक्जामपल्स भी दे दिया इसके लिए इसके लिए ठीक है बाकी आप कोई प्रॉब्लम नहीं है तो चाहँ तो आप नोट से इस्तेमाल कर लो अच्छी बात होगी ठीक है सब्सक्राइब का अगर कुछ स्क्रीशन कम जादा हो गया तो क्या प्राब्लम हो सकती है यहां कर हाइपर सिक्रीशन हुआ अगर एडरिणल ग्लाइट ने ज्यादा अपना जो भी अडरिणल के करता है इसे कि हम लोग पढ़ जाते थंड़े पढ़ आते सारे टेमप्रेशर नर्वासे इरिटेमिल्टे आ जाती है प्रसमाज़के रखना और अगर हाइपोसी प्र तो तो आपके बाडी के अदर दो टाइप की भीमारिया होंगे like यह से होती है यह अब होता है प्स원 कि और लोग अप्ट्रिशन उता आप की बाडी में आपके लिठर जी जॉन टि थे को ना ड्रा इसक्राइल संप्रेचिंग की लक्षन ते यानिकी सीम्टम्स होते हैं और मिक्सोली में में फिस इसकूल टैंपरेचर आपके बाड़ी कमएगा आपके इंदर ब्लड प्रेसर कमएगा हट्रेट स्लो हो जाएगा सब कुछ कम हो जाएगा इंटेलिजनसी अलटनेस गाया हो जाएगी यह मिक्सोडिमा में होता है तो यह सब कुछ आपको थोड़ा सा ध्यान देना है अगया बढ़ते कुछ नमर्ट 11 एक्सप्लें देक्शन आफ इस्ट्राइड हॉर्मोन एंड प्रोटेनियस हॉर्मोन तो होती है यह सब यहां पर बहुत जदा है करते हैं इतने ही पॉइंट आप इग्जाम मिलेगा दूसरा मोड है सब्सक्राइब करें अच्छे से आगे पड़ते कुछन नमर्ट 12 डिस्क्राइब इन अकाउंट ऑफ डिसॉर्टस ऑफ दिधा रवाइड अब थाराइड में अगर हाइपर सिक्लेशन हुआ तो वही आपको बल्जिंग ऑफ आए एफेक्ट होगा ग्रेफ डिसीज हो जाए है तो इतना तुम्हें समझ के रखना है तो इस खतम हुआ हमारा यहां पर चैप्टर नमर् नाइन का पूरा का पूरा एकसर साइस का सॉल्यूशन मैंने पूरा दे दिया इसकी पीडिएफ याप को दे दूँगा बस आप लोग को सपोर्ट करना है और आप चाओ तो मुझ ऐस का पूरा कि थाप के शाप लोग को भीडिएफ दिया इसकी वाप खाफ तो मुझा डपका टाद कि लगएब का उन्यूशन मैंगल है तो मुझा कि वम बस आप खाफ टाहिएफ जए जएखल को भीड़ीशन मैंने पूरा कि पूर से बाला है अुटर श्या है आप उन्य